नमस्कार दोस्तों नहीं होता है, कोई भी इशू आता है तो वो इसमें आपकी हेल्फ करेंगे किसी भाई का एक कमेंट आया था जिकिए उन्होंने जब शिप्मेंट बुक किया तो उनको प्रॉब्लम आई AWB नंबर से रिलिटेड और ऐसे में शायद उनका शिप्मेंट बुक नहीं हो पाया आज के वीडियो में हम यह सीखेंगे कि किस तरह से शिव्वे के पोर्टल पर जाकर आप अपना पहला शिप्मेंट बुक कर सकते हैं इसके लिए चलना होगा हमें हमारी कम्प्यूटर स्क्रीन पर तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं इसके लिए सबसे पहले हमें उपन करना होगा अपना शिव्वे और शिव्वे को मैंने यहां शॉर्टकट के रूप में सेव कर रखा है तो यह मैंने आपको लिंक शेयर किया था अपने वीडियो में यहां पर अपनी वेबसाइट को इंटीग्रेट कर रखा है शिव्वे से तो यहां पर जो भी नया ओडर आता है यहां पर सिंक हो जाता है और नहीं होता है तो मैं यहां पर सिंक ओडर का आपको एक कॉलम मिलेगा बटन मिलेगा यहाँ पर जाकर मैं इसको sync कर लेता हूँ यहाँ पर click करते हैं तो यहाँ पर new order और फिर इसको continue करके हम new order पर click करते हैं और यह automatically जितने भी order इनके पास होंगे वो यहाँ पर दिखाने लग जाएगा कुछ orders हैं तो अभी आपके दिखे यहाँ पर यह दिखा दिया है तो यह दिखे यहाँ पर यह हमारे पास जो order थे वो यहाँ पर दिखा दिये अब चुकि यह सीधा वहाँ से integrated है तो यहाँ पर अपने आप आ गया है लेकिन अभी किसी ने comment किया था कि उन्होंने जब shipment पर order book किया तो उनसे AWB नंबर पहले मंगा गया जो कि उनके पास available नहीं था तो हम यहाँ पर manually एक order add करके देख लेते हैं माल लीजे आपके पास order कहीं से भी आया आपके पास whatsapp से आया, facebook से आया या किसी ने आपको manually message करके मंगाया तो details आपके पास होनी चाहिए तो उस detail के base पर हम यहाँ पर एक order book करके देख लेते हैं तो यहाँ हमें जाना होगा सबसे पहले order पर click कर दीजे view orders पर आजाईए यहाँ आपके पास एक column मिल जाएगा आपको add order का, यहाँ पर single order या bulk order, आपको जैसे भी करना कर सकते हैं मैं single, manually single, single order add करना जादा prefer करता हूँ क्योंकि बहुत जादा order नहीं होते 3-4, 3-4 order होते हैं तो मेरे automatically integrated है तो खुद आजाते हैं, नहीं तो एक order कोई external link से आता है, तो फिर मैं single जाकर add कर देता हूँ तो हम यहाँ single order पर click करेंगे click करने के बाद यहाँ इस तरह का interface आपके सामने खुल के आ जाएगा इसमें कहीं पर AWE number नहीं मांगा जाता है add product करेंगे तो यहाँ पर आपना product add कर सकते हैं माल लीजे, आप कोई cloth बेज रहे हैं तो CLOTH आपने डाल दिया और यहाँ पर उसका SKU कोई है CLTS तो वो डाल दिया price कितना है तो वो डाल दिया discount अगर कोई दे रहे हैं तो वो डाल दिया नहीं है तो quantity कितनी है एक है तो डाल दिया उसके बाद हमने इसको add कर दिया अगर आपके पास और भी product add करना चाते हैं cloth के साथ माल लीजे आप कुछ और दे रहे हैं seed है तो seed यहाँ डाल दिया इस तरीके से add कर दिया आपने और add करने के बाद यहाँ पर add product पर आपने click कर दिया तो click करने के बाद यहाँ पर माल लीजे हमने यहाँ single order हमने add किया है तो हमने add order पर click कर दिया मतलब बाली जो भाय रागर उसका नाम बर लिये ठीक है ? इसको यहां do इंचा में मेंकरे कुए नाम बर लादी है ? इमेल डालने है तो इमेल मैं आपड़ डाल देता हूं इमेल भी डाल दी, company को यह तो डाल दीजे, optional है वैसे तो, phone number यहाँ पर आपको डालना है, जो भी आपका phone number है, वो डाल दीजे, single phone number आएगा, 10 digit का वो डाल दीजे, address आपका जो भी है, वो यहाँ पर डाल दीजे, ABC, सिवानी, ठीक है, माल लीजे, हमने यहाँ पर और पिन कोड डाल दिया, हमने जो भी हमारा, वो यहाँ पर पिन कोड इसने ले लिया, update हमने यहाँ पर कर दिया, यह detail हमारी check, fill हो गई, यहाँ पर vendor की detail, यहाँ पर, जो order number आप यहाँ देना चाहते हैं, तो वो दीजे, माल जिस तरह से आपका COD वगएरा है, तो वो दे सकते हैं, मैं prepaid रखता हूं, mostly order, तो 99.9% मेरे prepaid होते हैं, और यहाँ पर हमने create पर click कर दिया, create पर click करते ही, हमारा order book हो गया है, यहाँ पर हमें कहीं पर भी AWE number की जरूरत नहीं पड़ी, यहाँ हमने अपने नाम से book किया था तो यहाँ हम जाके देखेंगे, यह order हमने book कर दिया, यह phone number हमने डाला था, वो सारी details आ गई, यहाँ आपको package की detail डालनी है, आप back में भी डाल सकते थे, जैसे आपको मैं दिखाऊ हूँ, तो यहाँ पर edit करके दिखायता हूँ, तो यहाँ हमने edit किया, तो यहाँ पर हम weight ड डाल सकते हैं, किस source से आपका order आया, वो यहाँ पर डाल सकते हैं, आप चुकि हमने यहाँ पर मालीजे नहीं डाला है, तो हम यहाँ पर back आकर यहाँ पर भी details डाल सकते हैं, तो यहाँ आप edit करेंगे, edit करने के बाद मालीजे आपके जो box का size है, वो कितना है, 30, 20, 15, ठीक है और आपके जो weight है, वो कितना है, मालीजे 700 gram, gram में weight रहेगा, centimeter में आपकी dimension रहेगी, वो डालने के बाद यहाँ पर right पर आप click कर दीजे, click करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे अभी update हो जाएगा, यह update हो गया, update होने के बाद यहाँ पर यहाँ का courier price का option arc के पास आ रहा है, इस पर आप click कर दीजे, click करने के बाद processing के बाद यहाँ पर यहाँ पर आपके सामने कुछ shipping companies दिखाएगा, जैसे ही Amazon हो गया, Amazon 1 kg, Amazon 5 kg, delivery का हो गया, Amazon shipping, e-com हो गया, उसके बाद आपका blue dart हो गया, तो यह यहाँ पर 3-4 courier service आपको दिखा देती है, आपके area में, आपके pickup point प best लगता है, वो option आप select कर दीजे, select करने के बाद आपने यहाँ पर assign कर देना है, assign करने के बाद simply जब आप assign करेंगे, assign करने के बाद आपका order यहाँ process में आ जाएगा, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ assign करके, यहाँ पर मैंने यह book किया और यहाँ पर इसको यह assign कर दि यहाँ 275 amount है, देखें, यहाँ से deduct हो जाएगा, जो भी होगा मेरा amount यह देखें, जो amount था वो deduct हो गया, और यहाँ से हटके वो यहाँ आगया process order में, process order में आने के बाद यहाँ से आप invoice अगर print करके बेजना चाते हैं, तो यहाँ से invoice print कर लीजे, और print करके यहाँ से बेज और A4 size में आप इसको छोटा कर दी, custom कर दीए क्योंकि box पर बहुत बड़ा हो जाता है, आगर box बड़ा है तो बड़ा जाल दीजे, box पर नहीं आपा रहा है किसी कारण से तो इसको आप छोटा भी कर सकते हैं, percentage wise, और उसको आप paste कर दीजे, paste करने के बाद यहाँ पर आप क जो information है, वो पहुँच जाएगी, next day वो आपका pick up करने के लिए आ जाएंगे, और pick करने के बाद वो यहाँ पर आपका, जब track वाले option में आएंगे, back करता हूँ, दिखाता हूँ आपको, जब track वाले option में जब आप आएंगे, तो यहाँ पर आपको order दिखा दे, जैसे ही द बुक कर दिया, इसमें कहीं पर भी हमें शुरुआत में AWB नंबर की जरूरत नहीं पड़ी, हो सकता है, आप किसी गलत प्रोसेस से हो सकता है, किसी भाई ने उसमें बुक करने की कोशिश कियो, तो शायद वो आया हो, लेकिन मुझे आइडिया नहीं कहां से वो AWB नंबर प जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंदा